हेलो इंटेलिजेंट्स, कैसे हैं आप सब? Hope you all are good. This is Akshay Chopra and welcome to my YouTube channel Akshay Chopra Maths, जहां पर हम टेंथ क्लास का मैथ्स डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हम थर्ड चैप्टर पर पहुंच गए हैं और उसमें हम एक्सरसाइज कर रहे हैं 3.2 अकॉर्डिंग टू न्यू बुक, ठीक है। और एक्सरसाइज हम कर रहे हैं 3.3 अकॉर्डिंग टू पुरानी बुक। तो जो भी आपके पास बुक है उस अकॉर्डिंग देख लेना। अच्छा, अब हम उसमें कर रहे थे थर्ड क्वेश्चन, जिसके हमने तीन पार्ट्स कर लिए थे। Now we come with fourth part. Fourth part में क्या बेटा, देखो, the taxi charges in a city consist of a fixed charge together with the charge for distance covered. उसने क्या बोला है कि एक टैक्सी चार्जेस हैं, क्या है कि एक सिटी में consist of a fixed charge together with the charge of distance covered. उसने क्या फिक्स चार्ज तो लगेंगे लगेंगे, साथ में डिस्टेंस कवर्ड के अलग लगेंगे। अब ये क्या चीज़ है बेटा, देखो जैसे बड़े शहरों में होता है, अब मान लो डॉक्टर के पास गए हो, ठीक है, बड़े हॉस्पिटल्स में होता है, तो डॉक्टर क्या करता है, पहले चेकअप की फ़ीस ले लेता है ना, वो कहता है कि पहले चेकअप के मेरे सौ रुपये रख दो, बाकी जो आपको बीमारी होगी तो उस मेडिसिन के हम पैसे अलग काउंट करेंगे, ऐसे ही होता है ना। तो ये हंड्रेड रुपीज़ क्या हो गया बेटा, फिक्स्ड चार्ज हो गया ना, और बाकी ऊपर के चार्ज क्या हो गए, according to your problem, according to the medicine given. Similarly यही चीज़ है कि फिक्स्ड चार्ज तो है ही है हमारे पास, और उसके अलावा हमारे पास चार्जेस हैं फॉर डिस्टेंस कवर, जितना तुमने डिस्टेंस कवर किया उस अकॉर्डिंग उनका मीटर घूमेगा, ठीक है। तो for a distance of ten kilometre the charge is rupees one zero five, for a journey of fifteen kilometre the charge is one five five. What are the fixed charges and the charge per kilometre. तो ये हो गया ना, तुमको बोला था सबसे पहले एंड में जाना है, what are the fixed charges and charge per kilometre. तो इसी को एक्स वाई लेट कर लेंगे, ये आ गया, इसको बाद में देखेंगे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं फिर, लेट फिक्स्ड चार्जेस, जो फिक्स्ड चार्जेस हैं वो कितने हैं बेटा, एक्स रुपीज़, और charge per kilometre, charge per kilometre क्या बेटा हमारे पास, वाई रुपीज़। बात समझे, ठीक है ना। फिक्स्ड चार्ज भी आ गए और चार्ज पर किलोमीटर भी आ गए। हम्म, आप कहोगे सर छोटी छोटी लाइन लगाते हैं। अब देखो, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या हो गया बेटा, फिक्स्ड चार्ज तो है ही है, उसने क्या बोला था, दस किलोमीटर का तुमको पड़ेगा एक सौ पाँच रुपया भाई, और पंद्रह किलोमीटर का तुमको पड़ेगा एक सौ पचपन रुपये। लो जी, ये थी हमारी गिवन कंडीशंस, ठीक है। उसने बोला था ना for a distance of ten kilometre, दस किलोमीटर के लिए एक सौ पाँच रुपये, दस किलोमीटर के लिए एक सौ पाँच रुपये फिक्स तो लगेंगे ही लगेंगे। पंद्रह किलोमीटर के लिए वन फिफ्टी फाइव, फिफ्टीन के लिए वन फिफ्टी फाइव फिक्स तो लगेगा ही लगेगा। बस दो इक्वेशंस आ गई। अब इसमें से जिसमें से मर्जी एक्स की वैल्यू निकाल के दूसरी में पुट कर दो। मान लो ये फर्स्ट इक्वेशन है, फर्स्ट इक्वेशंस में से मैं x की वैल्यू फाइंड आउट कर देता हूँ one zero five minus ten y, और इसको पुट कर देता हूँ मैं इक्वेशन नंबर टू में, ठीक है। तो सेकंड इक्वेशन क्या थी, x plus fifteen y is equals to one fifty five, ठीक है। चलो नेक्स्ट पेज पे कर लेते हैं, नहीं तो फिर हमें पीछे देखना पड़ेगा, ठीक है जी। चलो तो सेकंड इक्वेशन है x plus fifteen y equals to one five five. तो चलो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। X, x plus fifteen y equals to one five five, ठीक है जी। और पीछे x की वैल्यू क्या आई थी, लो पीछे तो फिर भी देखना पड़ गया। तो पीछे देखो x की वैल्यू थी, x की वैल्यू थी अपनी one zero five minus ten y, ठीक है जी। तो पुट करो इसको one zero five minus ten y, तो one zero five minus ten y plus fifteen y equals to one double five, ठीक है जी। तो अब ये क्या बन जाएगा, अ, ये बन जाएगा अपना फाइव वाई, और ये वन ज़ीरो फाइव उधर से हो जाएगा माइनस, कितना बच गया फिफ्टी, तो five y equals to fifty, तो y की वैल्यू आ गई फिफ्टी अपॉन फाइव यानी कि टेन, y की वैल्यू तो आ गई टेन, यानी चार्ज पर किलोमीटर कितना आ गया दस रुपये, एक किलोमीटर का दस रुपये। अब फिक्स्ड चार्ज निकालना है, चलो ये इक्वेशन इधर पड़ी हुई है, इधर ही पुट कर देते हैं, बार बार पीछे देखना पड़ेगा। तो x plus fifteen y equals to one double five, तो x plus fifteen into ten equals to one double five, तो x plus one five zero equals to one double five, तो our x will be one double five minus one five zero that is five rupees. Fixed charges के आगे बेटा पाँच रुपये, ठीक है जी। तो अब हम फिर से वही बात है बेटा, इंग्लिश में लिखेंगे पहले, ठीक है। इंग्लिश में कैसे लिखेंगे, therefore, therefore fixed charges, fixed charges क्या आ गए हमारे पास, जो कि x था यानी कि पाँच रुपये, और चार्ज पर किलोमीटर कितना आ गया जो कि हमारे पास क्या था y की वैल्यू that is दस रुपये, ठीक है जी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पार्ट में क्या बोल रहा था कि how much a person have to pay for travelling a distance of twenty five kilometre. उसने बोला अगर किसी को ट्वेंटी फाइव किलोमीटर ट्रैवल करना है तो कितना पे करना पड़ेगा। देखो बेटा दस किलोमीटर ट्रैवल किया तो इक्वेशन बनी x plus ten y, पंद्रह किलोमीटर ट्रैवल करा तो इक्वेशन बनी x plus fifteen y, अब पच्चीस किलोमीटर ट्रैवल करना है तो इक्वेशन बनेगी x plus twenty five y equals to something, वो समथिंग हमें निकालना है टोटल खर्चा, ठीक है बेटा। ये टोटल खर्चा ही था, दस किलोमीटर का एक सौ पाँच रुपये, पंद्रह किलोमीटर का एक सौ पचपन। अब उसने पूछा कि पच्चीस किलोमीटर का कितना होगा, तो यानी कि हमारे पास क्या बन जाएगा according to question, according to question क्या लिखेंगे, a person, Have या has to pay for twenty five kilometre. Twenty five kilometre के लिए कितना पे करना पड़ेगा उसको? X plus twenty five Y. तो फिक्स्ड चार्ज थे पाँच, वाई था दस, तो पाँच plus two fifty that is कितने रुपए आ गए? टू फिफ्टी फाइव। लो जी, ये बन गया अपना आंसर। ठीक है जी, तो इसके अकॉर्डिंग उसको कितने रुपए पे करने पड़ेंगे? टू फिफ्टी फाइव अगर उसने पच्चीस किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करना है। अब बढ़ते हैं पार्ट नंबर फाइव की तरफ। ठीक है जी, पार्ट नंबर फाइव में क्या है, देखो अब फ्रैक्शन बिकम्स नाइन बाई इलेवन। उसने बोला एक फ्रैक्शन है वो नाइन बाई इलेवन बन जाएगी कब? If two is added to both numerator and denominator. अगर उसके न्यूमिनेटर में भी दो प्लस कर देंगे, डिनोमिनेटर में भी दो प्लस कर देंगे तो फ्रैक्शन बन जाएगी नाइन बाई इलेवन। इसी तरह से अगर थ्री ऐड कर देंगे न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में तो वही फ्रैक्शन की वैल्यू क्या बनेगी? Five upon six. We have to find the fraction. तो जो फाइंड करना है उसको एक्स वाई लेट कर लो। तो लेट न्यूमिरेटर, न्यूमिरेटर क्या है? एक्स है, डिनोमिनेटर हम लिख लेते हैं वाई है। तो फ्रैक्शन फाइंड करनी थी, देयरफॉर अपनी फ्रैक्शन क्या बन जाएगी? फ्रैक्शन बन जाएगी एक्स अपॉन वाई। बात समझे? ठीक है जी। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि a fraction becomes nine by eleven if two is added to both numerator और डिनोमिनेटर। उसने बोला है कि अगर टू ऐड कर देंगे न्यूमिरेटर में भी और टू ऐड कर देंगे डिनोमिनेटर में भी तो फ्रैक्शन बन जाएगी नाइन बाई इलेवन। बात समझे? बार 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 मैं एक ही बात दोहराता हूँ, रिपीट करता हूँ कि इसमें हमने कोई बड़ा तीर नहीं मारना, जो जो उसने इंग्लिश में लिखा हुआ है उसी को लिखते जाना है। उसने बोला था न्यूमिनेटर में दो ऐड किया, डिनोमिनेटर में दो ऐड किया तो फ्रैक्शन बन जाएगी नाइन बाई इलेवन। अब यहाँ से अपनी निकालो तुम क्या इक्वेशंस, तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाता है तुमको पता ना, तो इलेवन मल्टीप्लाई हो गया एक्स प्लस टू के साथ और नाइन मल्टीप्लाई होगा वाई प्लस टू के साथ, तो it will be eleven x plus twenty two equals to nine y plus eighteen. तो eleven x minus nine y, ठीक है जी, किसके इक्वल आ जाएगा? ट्वेंटी टू उधर माइनस होगा तो this is our equation number one. ठीक है ना बेटा, नाइन वाई इधर आके माइनस हो गया, ट्वेंटी टू उधर माइनस होगा, eighteen minus twenty two will give minus four. अब second statement, if three is added to both numerator denominator it becomes five by six. अब उसने बोला दो की जगह तीन ऐड कर दो, तो अगर न्यूमिनेटर में दो की जगह हम तीन ऐड कर देंगे तो it will become five by six. Again कर दो cross multiply, six times x plus three किसके इक्वल आ जाएगा, five times y plus three के। बात को समझे? ठीक है, यानी कि अपना सिक्स एक्स प्लस एटीन किसके इक्वल आ जाएगा, फाइव वाई प्लस फिफ्टीन। तो जो सेकंड इक्वेशन थी वो बन जाएगी six x minus five y equals to minus three. बात समझे? फर्स्ट इक्वेशन तुम्हारे सामने है, सेकंड इक्वेशन तुम्हारे सामने है, जहाँ से जो मर्जी वैल्यू वेरिएबल निकालो पुट करो। मान लो मैं सेकंड में से ही एक्स की वैल्यू निकाल देता हूँ, minus three plus five y, तो x will be minus three plus five y upon six. अब ये सेकंड इक्वेशन में से फाइंड आउट करी है तो इसको फर्स्ट में पुट करेंगे। फर्स्ट क्या थी अपने पास? फर्स्ट थी eleven x minus nine y equals to minus four. First क्या थी? Eleven x minus nine y equals to minus four. यहाँ पुट करेंगे eleven x minus nine y equals to minus four. ठीक है जी, तो ये बन जाएगा minus thirty three plus fifty five y upon six minus nine y equals to minus four. अब एलसीएम ले लो, minus thirty three plus five y, LCM कितना आएगा छः ना, तो ये क्या बन जाएगा fifty four y minus four. अब fifty five minus fifty four एक वाई रह गया, ये सिक्स उधर जाके multiply, minus thirty three plus y equals to minus twenty four, तो our y will be minus twenty four plus thirty three, यानी वाई की वैल्यू क्या आ गई, वाई की वैल्यू क्या आ गई नाइन, वाई की वैल्यू क्या आ गई नाइन। ठीक है जी, अब इसी वाई को नाइन पुट कर दो फर्स्ट या सेकंड में, मैं सेकंड में कर रहा हूँ, six x minus five y equals to minus three. लो जी क्या आ गया ये, six x minus five y equals to minus three, यहाँ पे वाई को पुट कर दो nine, five into nine is minus three, तो six x minus forty five is minus three, तो six x will be minus three plus forty five, तो six x will be forty two. ठीक है जी, और x की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी टू अपॉन सिक्स यानी कि सेवन, तो x कितना आ गया अपने पास सेवन। अब हमारे पास x भी आ गया y भी आ गया, तो देयरफॉर जो हमारी फ्रैक्शन थी, फ्रैक्शन क्या थी हमारी x अपॉन वाई थी ना, तो यानी कि जो फ्रैक्शन है वो बन जाएगी सेवन अपॉन नाइन, ये बन गई अपनी फ्रैक्शन। ठीक है जी, ये फाइनल आंसर आ गया। ठीक है, अब आप चेक भी कर सकते हो आपकी फ्रैक्शन ठीक है या गलत है। क्यों, देखो उसने क्या बोला था, अगर टू ऐड कर दूंगा तो नाइन बाई इलेवन बनेगा। इसमें टू ऐड कर दो भाई, इसमें टू ऐड कर दोगे तो ये सेवन प्लस टू कितना हो गया नाइन, और इसमें टू ऐड कर दोगे तो नाइन प्लस टू कितना हो गया इलेवन, बन गई ना नाइन बाई इलेवन। फिर उसने बोला था अगर थ्री थ्री ऐड कर देंगे, फिर उसने बोला था if three is added to numerator denominator it becomes five by six. अब थ्री थ्री ऐड करके देख लो, सेवन प्लस थ्री कितना हो गया टेन, नाइन प्लस थ्री कितना हो गया ट्वेल्व, इसकी कटिंग करी टू फाइव टू सिक्स, तो फाइव बाई सिक्स बन गई ना वो वाली, समझे। इसका मतलब हमारा आंसर क्या है, बिल्कुल ठीक है। और पेपर में भी बेटा ऐसे ही चेक करते हैं, तुम्हारी पूरी कैलकुलेशन नहीं चेक करने बैठेंगे, इतना टाइम नहीं होता उनके पास। हाँ स्कूल वाले तो करेंगे ही, बोर्ड का कुछ नहीं कह सकते, ठीक है जी। चलो अब बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ, बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन की तरफ, और हमारा चैप्टर तो ख़त्म नहीं होगा लेकिन ये मेथड ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। फिर मिलेंगे धांसू मेथड एलिमिनेशन के साथ, उसी को यूज़ करना पेपर में ज़्यादा। देखो इसमें क्या था बेटा, बार बार मैं आपको कह रहा हूँ फुली कंसंट्रेट आपने किस में करना है, इक्वेशन बनाने में, ठीक है जी। और फिर से बता दूँ, ये सारी वीडियोस के लिंक्स प्लस WhatsApp group का लिंक सब कुछ डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, डिस्क्रिप्शन में जाके, ठीक है जी, WhatsApp group में ऐड हो जाना डाउट्स पूछने के लिए और डिस्कस करने के लिए और सारी प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट जानने के लिए। Now the five years hence, चलो आराम से बोलते हैं, five years hence the age of Jacob will be three times that of his son. उसने बोला है फाइव ईयर्स हैंस, अब ये हैंस का मतलब क्या है, हैंस का मतलब होता है बाद, यानी फ्यूचर की बात। आज से पाँच साल बाद द एज ऑफ जैकब, जो, जो जैकब, जैकब की एज है will be, अच्छा अब जिसको हैंस का मतलब नहीं पता तो इतना तो इंग्लिश आती होती है ना, विल शैल कब लगता है, फ्यूचर में ही लगता है, तो हैंस का मतलब क्या होगा, पाँच साल बाद की बात है। The age of Jacob will be three times the age of son, ठीक है, जैकब की एज क्या होगी, सन की एज का three times. Five years ago, ago का मतलब पहले, अगर नहीं पता फिर से Jacob's age was, was past में यूज़ होता है, यानी अगो का मतलब होगा पाँच साल पहले की बात। Jacob's age was seven times that of his son, जो जैकब नाम का बंदा है उसकी एज अपनी सन की एज की क्या थी, सेवन टाइम्स थी पाँच साल पहले, और थ्री टाइम्स होगी पाँच साल बाद। कब, आज से। What are their present ages, present मतलब आज की एज बताओ उसकी, पाँच साल पहले बाद की नहीं, आज की एज बतानी है तो बस फिर जो बताना है उसको लेट करो। Let present age of Jacob, Jacob की प्रेजेंट एज क्या है, एक्स ईयर्स।
इसी तरह से प्रेजेंट एज ऑफ सन, उसके सन की प्रेजेंट एज क्या है, वाई ईयर्स। ठीक है जी। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कहता है भाई साहब, फाइव ईयर्स हैंस यानी पाँच साल बाद, पाँच साल बाद पहले तो दोनों की पाँच साल बाद पाँच साल एज बढ़ जाएगी, ये तो नहीं है बेटे की बढ़ेगी बाप की नहीं बढ़ेगी, या फादर की नहीं बढ़ेगी बेटे की बढ़ गई। तो फादर की एज में भी पाँच ऐड कर दिया और सन की एज में भी पाँच ऐड कर दिया। पाँच साल बाद क्या होगा, फादर की age will be three times, ये जो फादर की एज है पाँच साल बाद ये होगी three times the age of son. लो जी इक्वेशन बन गई। फादर की एज में भी पाँच ऐड कर दिए, सन की एज में भी पाँच ऐड कर दिए, और फाइव ईयर्स के बाद यानी कि फाइव ईयर्स के बाद जो ये वाली एज बनेगी वो एज थ्री टाइम्स होगी। प्रेजेंट एज को नहीं लिख देना एक्स वाई को, पाँच साल बाद वाली एज। तो यहाँ से इक्वेशन बना लो, x plus five equals to three y plus fifteen, तो x minus three y equals to ten. एक तो आ गई इक्वेशन ये। अगेन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, पाँच साल पहले की बात थी ना, फाइव ईयर्स अगो, पाँच साल पहले, तो पाँच साल पहले दोनों की एज क्या होगी, पाँच पाँच साल कम होगी ना, तो पहले तो पाँच पाँच घटा दो। क्या था ये, the Jacob age was seven times, जो फादर जैकोब है उसकी एज क्या थी, सन की एज का सेवन टाइम्स, यानी सन की एज में सेवन मल्टीप्लाई करेंगे तो फादर की एज बनेगी पाँच साल पहले। तो x minus five equals to seven y minus thirty five, तो x minus seven y equals to minus thirty. This is our equation number two. ठीक है जी। अब फिर से वही बात है, दोनों इक्वेशन आ गई, जहाँ से मर्जी एक्स निकालो वाई निकालो, दूसरे में पुट करो। ठीक है जी। अब मैं यहाँ, चलो यहाँ यहीं से एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं, minus thirty plus seven y. ठीक है, तो इसको क्या कर देंगे फिर put in first equation. First equation क्या थी, x minus three y equals to ten. ठीक है जी, तो फर्स्ट इक्वेशन क्या है हमारी, फर्स्ट इक्वेशन थी x minus three y equals to ten. यहाँ पे y को नहीं x को पुट करना है, क्या पुट करना है, minus thirty plus seven y, तो minus three y equals to ten, तो माइनस थर्टी तो उधर जाके प्लस थर्टी हो जाएगा, तो ये बन जाएगा four y equals to ten plus thirty, four y equals to forty, यानी कि y आ गया अपना फोर्टी अपॉन फोर यानी कि दस, तो ये आ गई दस साल की एज। ठीक है जी। अब y को क्या लेट किया था, चलो ये भी सोचने की ज़रूरत नहीं है, अब दस साल का पापा थोड़ी होगा, दस साल का बेटा ही होगा। ठीक है जी। तो y की y क्या थी हमारी, प्रेजेंट एज ऑफ सन, तो सन की एज क्या आ गई दस साल। अब फादर की एज क्या है बेटा, फर्स्ट या सेकंड जहाँ मर्जी पुट कर दो, फादर की एज आ जाएगी। हमारे पास ये इक्वेशन है ऊपर, X minus three y equals to ten, यहाँ पे वाई को टेन पुट कर दो, x minus three into ten equals to ten, तो x minus thirty equals to ten, x equals to ten plus thirty, so we will get father's age to be forty years. अब फिर से वही बात है, फिर से वही बात है कि एक्स वाई में आंसर बताएंगे तो हाफ मार्क या वन मार्क कटेगा, हमें इंग्लिश में जवाब देना है। Therefore present age of Jacob, father नहीं लिखना, जैकोब लिखना है, क्वेश्चन में जैकोब है ना, तो फादर की प्रेजेंट एज क्या है फोर्टी ईयर्स, और present age of son, son की प्रेजेंट एज कितनी आई दस साल। ठीक है जी, इसको भी आप वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है गलत है। उसने क्या बोला था, पाँच साल पहले क्या एज थी, पाँच साल पहले क्या एज थी, पाँच साल पहले सेवन टाइम्स थी ना, पाँच साल पहले फादर की एज क्या होगी थर्टी फाइव, और पाँच साल पहले सन की एज क्या होगी फाइव। ठीक है, तो अब फादर की एज सन की एज का सेवन टाइम ही तो हो गई, समझे, यानी कि हमारा ठीक है। दूसरा उसने क्या बोला था, पाँच साल बाद, पाँच साल बाद फादर की एज क्या होगी फोर्टी फाइव, सन की एज क्या होगी फिफ्टीन। उसने क्या बोला था, पाँच साल बाद जो फादर की एज है वो सन की एज का थ्री टाइम्स होगी, और देख लो ये फिफ्टीन जो है वो फोर्टी फाइव जो है सन की एज का थ्री टाइम्स ही तो है। बात समझ आ गई। तो इस तरह से हमारा जो आंसर है वो बिल्कुल ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हमारा सब्सटीट्यूशन मेथड ख़त्म होता है। Thanks for watching this video, thank you very much. जाते जाते एक बार फिर से बता दूं कि WhatsApp group का लिंक, ठीक है जी, सब कुछ पुरानी वीडियोस का लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में है, प्लीज़ उसको जाके देखना और WhatsApp group में ऐड होना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एलिमिनेशन मेथड के साथ। So till then, good bye.